हमारे लिए तो और भी अच्छी बात है सर, क्योंकि हमारा Inflation हमने सोचा नहीं था गिरेगा, फिर भी गिर कर आया, फाइव पॉइंट नाइन से फाइव पॉइंट सेवन हो गया, और आई ए पी भी अच्छी बढ़त दिखा रहा है सर।
अच्छा है। आई ए पी तो खैर मैं मतलब वो हाँ, हाँ, आपने बात करने के लिए चेहरे पे स्माइल लाने के लिए ठीक है, बाकी वो एक महीने ऊपर एक महीने नीचे पता नहीं कैसे निकलते, भगवान ही जाने।
खैर बट ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स, हाँ वो चलता रहे,
माइनस चार से माइनस चार ऐसे थोड़ी होता है। एक महीने पहले हमको ग्रोथ नहीं ना, एक महीने ये इसमें तो कुछ ना कुछ आमूल चूल परिवर्तन की जरूरत है, इनको कैसे गिना जाता है इसमें मुझे इसकी एक्सपर्टाइज नहीं है इसलिए मैं कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन मैं इस पर भरोसा भी नहीं करता जा।
सडनली इतनी ज्यादा। करेक्ट सर।
मैं क्या करता हूँ, साल भर के देखता हूँ तो उससे ब्रॉडली अंदाजा लग जाता है कि एवरेज आउट होके कैसा आ रहा है।
हाँ, साल भर कर रहे हैं जी,
ठीक है, एनीवे <coughs> महंगाई काम की है, काबू में है, कंट्रोल में है, और धीरे धीरे जो कच्चा तेल और घटा इसका असर आगे और आएगा, है ना।
महंगाई काम किया। हम्म हम्म हम्म
तो हम साल भर के निचले स्तरों पर पहुंच चुके हैं रिटेल महंगाई में, सो हाँ हाँ सो हमारे लिए कंफर्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं।
जी, यस, एक साल का निचला सर, कंफर्टेबल है।
और अब देखो आरबीआई का मन ही है कि भाई हमें ऊपर रखनी ब्याज दरें थोड़ी कंपेरेटिवली, तब तो अलग बात है, लेकिन अब वक्त आ गया कि गवर्नर साहब भी अब है ना थोड़ी अच्छी अच्छी बात करना शुरू करें।
शुरू करेंगे।
हाँ, पिछली पॉलिसी में उतना मजा आया नहीं, हाँ, लेकिन इस पॉलिसी के बाद अब इस पॉलिसी में I think governor साहब को कॉन्फिडेंस आना चाहिए।
नहीं आया सर, बिल्कुल नहीं आया,
अच्छा, Let's see.
आना चाहिए ना।
बस वही है कि जब पॉलिसी आए तब कच्चा तेल अस्सी पे ही रहना चाहिए, इसके नीचे रहना चाहिए, उसके ज़्यादा ऊपर आ जाए तो फिर कॉन्फिडेंस बनना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
हम्म तो फिर प्रॉब्लम है, क्योंकि हमारी पीक रेंज भी छह परसेंट है, तो लगातार दूसरा महीना पीक रेंज के अंदर आया है, नीचे आया है।
नीचे, हाँ नीचे बीस परसेंट, हाँ हमें भी चार परसेंट के नीचे चाहिए, चार परसेंट के आसपास चाहिए, तो हम हाँ हाँ उनको दो जाना है, हमें चार जाना है, तो लोअर रेंज पे आते हैं हम चार, चार पे हम कंफर्टेबल है, तो चार में बचा क्या डेढ़ पौने दो परसेंट आ सकते हैं नीचे, कोई बड़ी बात नहीं।
हाँ, चार से छह, चार चाहिए। हाँ, यस, आ सकता है।
और अब कच्चा तेल का थोड़ा असर और आएगा तो मेरे ख्याल से हम काफी हद तक एक्सेप्टेबल रेंज में आ जाएंगे। तो अब एग्रेसिवली ब्याज दरें बढ़ानी नहीं चाहिए, और नहीं तो क्या ग्रोथ पर असर पड़ेगा। और हमारा तो भाई शाइनिंग इंडिया है ही, इसलिए।
हम्म हाँ बिल्कुल है।